हाँ तो गाइस तो, तो स्वागत है एजुकेशन न्यूज़ के विदाउट सबसे खतरनाक वाले न्यूज़ में। तो मैं आप लोग बता दूंगा CUET का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो चलिए मैं उस नोटिफिकेशन को पढ़ के बताता हूँ कि वह नोटिफिकेशन क्या है। और CUET में जो भी एडमिशन होने वाला है इस बार बहुत सारा बदलाव आया है, तो मैं उस उन सारे बदलावों का आज मैं चर्चा करना होता है। चर्चा करने से पहले मैं आप लोगों को क्या बता दूँ, यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आई हुई है उस नोटिफिकेशन को मैं आपको दिखा जाता हूँ। ठीक है गाइस, तो आप लोग मेरे साथ बने रहें। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाने वाला हूँ CUET का जो नोटिस निकला हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दो चार के नोटिस आया हुआ है, तो इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा CUET का एग्ज़ाम होता है, यहाँ पे देख सकते हैं। CUET का फुल फॉर्म क्या होता है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट 2022। डेट कब की है तो देख सकते हैं दो चार की है। तो इसमें हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं पढ़कर क्या है क्या नहीं। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं जो इस बार एग्जाम होने वाला है CUET का, वह कैसे एग्जाम होने वाला है, तो CBT होना है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होना है। ठीक है, तो चलिए बताते हैं आप लोगों का फ़ी पेमेंट और कब तक लास्ट डेट है। तो ए टू जेड यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पर duration of the online registration and the submission of application form for CUET UG 2022 कितना है, छः अप्रैल से छः मई 2022 तक। ठीक है, अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ। लिंक एक्टिवेट कब होगा, तो 6 अप्रैल को लिंक एक्टिवेट होगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं last date of successfully transaction कब है, 6 मई, लास्ट डेट है 6 मई तक। ठीक है, अब date of examination first and second week of July, तो यानी कि जो आपका डेट ऑफ CUET 2022 का जो एडमिशन होने वाला है, इस बार जो क्लास ट्वेल्थ पास किए वो आराम से CUET का फॉर्म भर सकते हैं। लिंक कब एक्टिवेट होगा, 6 अप्रैल को। 6 अप्रैल से कब तक, 6 मई तक है। और एग्ज़ाम की बात बोल देते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम के टाइम कितना है, एक वन एक घंटा वन पॉइंट नाइन मिनट। ठीक है, यानी कि तीन आवर पंद्रह मिनट आपको टाइम मिलेगा। ठीक है, तब बात कर लेते हैं एग्ज़ाम डेट कब होगी, तो फर्स्ट एंड सेकंड। और इसमें मीडियम ऑफ पेपर कितने हो सकते हैं, तो तेरह लैंग्वेजेस में आपका पेपर वहाँ पे मिलेगा। पहला लैंग्वेज क्या है, English, Hindi, Assamese, Bengali, Gujarati, Kannada, Malayalam, Marathi, Orissa, Punjabi, Tamil, Telugu and Urdu. ये तो रहा आपका सब्जेक्ट, या तेरह सब्जेक्ट में आपको पूछा जाएगा। ठीक है गाइस, तो चलिए मैं इसमें जो बदलाव आया है उसको अब देख लेते हैं। तो रहा आपका एग्जाम, आप लोग अलर्ट हो जाइए। कब से आप लोग का फॉर्म CUET का फॉर्म फिलअप होगा, तो 6 अप्रैल से आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और 6 मई तक चलेगा। तो चलिए जो बदलाव आया है उस बदलाव को हम लोग पढ़ते हैं। ठीक है गाइस, तो एक कंटेंट के माध्यम से मैं आपको उस बदलाव का स्क्रीन पे दिख रहा होगा CUET के अंदर ही यही सब इतने कॉलेज और यूनिवर्सिटी में एडमिशन होते हैं आफ्टर ट्वेल्थ। ठीक है, जो भी स्टूडेंट इस बार ट्वेल्थ पास किए हैं वे लोग कमर कस लीजिए, क्योंकि CUET का एग्जामिनेशन फॉर्म परसों से भरा है, यानी कि छः अप्रैल से फिलअप होने वाले हैं। तो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं DU JNU BHU admission 2022।
इसके लिए आप लोगों को एक बदलाव आया है, उस बदलाव के लेकर मैं आज न्यूज़ बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो यहाँ पे D admission D U J N U B H U में एडमिशन को लेकर नया नियम लागू हुआ है, तो उस नियम को हम लोग देख लेते हैं, ठीक है गाइस। तो कौन सा नियम लागू हुआ है तो चलिए मैं लाइन बाय लाइन पढ़ के आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो D U J N U B H U admission 2022 राजधानी दिल्ली में स्थित केंद्रीय विश्वविद्यालय में दाखिले इस बार विश्वविद्यालय संयुक्त प्रवेश परीक्षा सी यू टी से होंगे। इसके लिए पंजीकरण की प्रक्रिया शनिवार से शुरू होगी, यानी कि परसों से। मैंने बताया ही था कि कब से शुरू होगा, तो 6 अप्रैल से शुरू होने वाला है और कब तक चलेगा तो 6 मई तक चलेगी, ठीक है। दिल्ली विश्वविद्यालय जामिया इस मिलिया इस्लामिया जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय सी यू टी के लिए तैयार है, एकदम बिल्कुल सही है। अभी नोटिफिकेशन भी मैंने दिखाया। तो आगे देख लेते हैं, डीयू के कुलपति प्रोफेसर योगेश सिंह ने बताया कि सीयूटी विश्वविद्यालय में कम से कम छः विषय चुनने का विकल्प दिया गया है। प्रत्येक प्रत्येक विषय में अंक मिलेंगे, जिसके आधार पर कॉलेजों में दाखिला दिया जाएगा। बताया बताया कि मान लीजिए कि किसी को गणित पढ़ना है तो हम सीयूटी में मिले गणित गणित के अंक भी देखेंगे, ठीक है गाइस। आगे देखते हैं क्या बोलते हैं। डीयू की एकेडमिक परिषद के अल्पसंख्यक कॉलेजों में दाखिला सीयूटी से कराने का निर्णय लिया है। इसमें से सेंट स्टीफेंस और जीसस एंड मैरी कॉलेज आदि आते हैं। जी हाँ दोस्तों, एकदम बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं, सेंट सेंट स्टीफेंस कॉलेज का प्रचार डीयू कुलपति कुलपति को पत्र लिखा है, जिसमें दाखिले से पहले विद्यार्थी का साक्षात्कार लेने का निवेदन किया गया है। इसके लिए 15 प्रतिशत अंक सुनिश्चित करने की बात कही गई है। गौरतलब है कि से, सेंट स्टीफेंस कॉलेज अल्पसंख्यक कॉलेज है। यहाँ 50 प्रतिशत सीटों पर अल्पसंख्यक समुदाय के विद्यार्थी को दाखिला दिया जाता है। डीयू कुलपति ने कहा कि उनका विचार है कि कॉलेज को 50 प्रतिशत सीटों पर सीयूटी से दाखिला किया जाए। तो गाइज आप लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी है, क्योंकि इस बार आमिया जामिया में कितने परसेंट पर एडमिशन लेने वाले हैं, 50 परसेंट का जो एडमिशन होगा वो किसके थ्रू होगा, तो सी यू ई टी के माध्यम से होगा, ठीक है गाइज। तो थोड़ा सा और मैं नीचे स्क्रॉल डाउन कर लो तो एकदम आज पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो बिना स्किप के देखिएगा, तभी आपको समझ में आ जाएगा सी यू टी में कैसे आप लोग एडमिशन कर पाएंगे, ठीक है। तो आगे देखते हैं, जामिया में आठ विषयों में सी यू टी से होंगे दाखिला, D U J N U B U admission 2022। तो आगे देखते हैं इसमें क्या बोले हैं, जामिया मिलिया इस्लामिया में स्नातक उनसठ में से आठ विषयों में दाखिले इस बार सी यू टी से होंगे। हिंदू हिंदी, संस्कृत, फ्रेंच स्टडीज़, स्पेनिश, अर्थशास्त्र, इतिहास, बीवोक, सोलर एनर्जी और बीएससी बायोटेक्नोलॉजी में दाखिले सीयूटी से दिए जाएंगे। ये सब मेन मेन जो सब्जेक्ट है वो किसके द्वारा होगा, तो सीयूटी एग्जाम के माध्यम से होगा, ठीक है गाइस। तो आगे देखते हैं यहाँ पे जो बदलाव किया गया है उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पे N T A C U T exam 2022 आपको पता ही है कब से फिलअप होने वाला है, तो 6 अप्रैल से कब तक चलेगा, तो 6 मई तक। और एग्जाम कब होगा? First and second week of July, ठीक है। तो आगे देखते हैं यहाँ पे ग्रेजुएट कोर्स एडमिशन के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जुलाई के पहले सप्ताह में एनटीए द्वारा आयोजित किए जाएंगे, ठीक है गाइस। तो आगे देखते हैं हम लोग, आपको मैंने पहले ही बताया था जुलाई के फर्स्ट और सेकंड वीक में होगा, सप्ताह में एनटीए द्वारा आयोजित किया जाएगा। यूजीसी का अध्यक्ष एम जगदीश कुमार ने सोमवार को घोषणा की, एकदम सही बात है, 2 तारीख को ही आया है नोटिस, ठीक है। तो N T A C U T, अब यहाँ पे जो मेन रूल है, जो बदलाव आया है सी यू टी में, वह यही वाला मेन न्यूज़ है, या मेन न्यूज़ इसी में बदलाव आया है, ठीक है। तो देखते देखिए यहाँ पे हम लोग बता देते हैं, यहाँ पे N T A C U T exam 2022 UGC के अध्यक्ष एम जगदीश कुमार ने सोमवार को घोषणा की है कि सभी 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन कोर्स में एडमिशन के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जुलाई के पहले सप्ताह में आयोजित की जाएगी। उन्होंने कहा कि common university entrance test CUET 2022, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, आगे क्या बोलते हैं यहाँ पे, एंट्रेंस टेस्ट CUET 2022 एक कंप्यूटरीकृत परीक्षा यानी कि सीबीटी और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आयोजित की जाएगी। परीक्षा का exam pattern CUET exam pattern 2022 जल्द ही जारी किया जाएगा। एग्जाम के पहले रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया अप्रैल के पहले सप्ताह से शुरू होगा, यानी कि कब से? 6 अप्रैल से, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, आगे क्या बोलते हैं। अध्यक्ष, अध्यक्ष एम जगदीश कुमार ने कहा कि इन विश्वविद्यालयों में स्नातक पाठ्यक्रम में प्रवेश किया पूरी तरह से सीयूईटी स्कोर के आधार पर होगा। यहाँ पे बताया है कि जो भी इसमें जो सीयूईटी का जितना मार्क्स आएगा ना दोस्तों, उसी के अनुसार आपको 15 से सेंट्रल, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन होगा, ना कि यहाँ पे देखिए स्कोर के आधार पर होगा। कक्षा 12वीं बोर्ड के अंकों के आधार पर आपका एडमिशन इसमें नहीं होगा। वहाँ पे 12वीं बोर्ड में जितना भी परसेंटेज आया आपका, ट्वेल्थ में आपका मान लीजिए कि 90% आया तो आपको वहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है। जब तक आपका सी यू ई टी में आपका अच्छा मार्क्स नहीं आएगा तब तक आप ये 15 सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। तो गाइज I hope ये आप लोग पूरी जो नया नियम बदला है आप लोग समझ लिए होंगे। तो फटाफट जितने भी स्टूडेंट ट्वेल्थ पास किए हैं उनको यह वीडियो शेयर कर दिए ताकि वे भी इंस्पायर होकर इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए 6 तारीख से रजिस्ट्रेशन करा ले C U T N T A के द्वारा, ठीक है गाइस।